हमारे आर्थ पर पेदा हुए हर एक स्पेसिस को अपने जिन्देगी को पूरा जीने कहके लेकिन इनसान नाम का एक जीब है जो की ये सब इतनी आसानी से होने नहीं देता है आईए हम थोड़ा सा अभी के टाइम के हालात पर नजर डालते हैं कि क्या हो रहा है जब वो जंगलों में खानी की तलाश में घूम रही थी तभी कुछ लोगों ने उसे पठाखों से भरा हुआ एक अननास खेला थिया इनके पास से बनकर्लियों को दुरलब प्रजाती के पैंगुलिन का चमरा बढ़ा मत हुआ है इनके पास से स्टार निशान वाले रेयर बेड के कच्छों बरामत हुए है इन कच्छों को गुडलग लाने के नाम पर उची कीमतों पर बेच आ जाता था इंडिया आपने रीच डैवर्सिटी के लिए पूरे भी स्वभर में जाना जाता है लेकिन वड़ती पोपलेशन, क्लाइमेट चेंच, डीफोरेस्टेशन और भी कई करण के बज़े से हमारे एको सिस्टम को भारी मात्रा में थ्रेट्स का जामना करना पड़ रहा है और आजे रेजल्ट ऐसे बहुत सारे अनिमेल स्पेसिस जो कि इंडिया में रहते हैं वो अभी बिलुपत होने के कगार पर खड़े हैं और अपनी आबादी को बढ़ाने के लिए संगर्स कर रहे हैं आगे हम वेडियो में इसी के बारे में ही डिस्केशन करने बाले हैं तो हम सुरवाद करते हैं वान अप दी मोस्ट क्रिटिकाली एंडेंजर बार अफ इंडिया दी ग्रेट इंडियान बॉस्टर्ड कुछ साल के पहले तक ये बार राजस्तान के थार डेजट पर देखने को मिलते थे लेकिन पिछले 30 सालों के अंदर इनके आबादी का 75% सा खतम हो गया है इनके पोपुलेशन कम होने का सबसे में रिजन है पावर लाइन बैसिकली ये बार्ड्स नूर्माल बार्ड्स के मुकाबले साइज में थोड़े से बड़े होते हैं और उनके पास चच्छी आई साइट और प्लाइंग अबिलेटी नहीं आ होने के बज़े से ये दूर से पावर लाइन को डिटेक्ट नहीं कर पाते हैं और जब power line के पास आते हैं तो ये उससे collide कर जाते हैं और electricity की बज़े से इनका मोत हो जाता है बढ़ते हैं दूसरी species की और जो की है golden लंगूर पिछले 30 सालों के अंदर इनकी आबादिका 30% सा घटकर अभी इंडिया में कुछ 6000 के आसपासी रह गया है इनकी घटती हुई population का असली बज़ा है road accident और electrocution बंदर का ये species इंडिया में सिर्क मानस नेशनल पार्क में दिखाई देता है जो की आसाम में है इन बंदरों के लिए बहां के district authorities ने एक project launch किया है बेसिकली इस project के अंडर में बहां के जंगल में अमरूत, आम, ब्लक वेरी और अलग अलग तरह के फल के पेड को लगाय जा रहा है ताकि golden लंगुर को अपनी जान को रिस्क में डालते हुए दूसरी जगा खाना ढूनने के लिए ना आ जाना पड़े बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के तीसरी स्पेसिस के और जिसका नाम है रेड पांडा, इसे लेसर पांडा भी कहा जाता है वाल्ड वाइड इसकी घटती हुई population को देखते हुए 2008 में IUCN की रेड लिस्ट में इसको एंडेंजर घोसित कर दिया गया है अगर बात करें इंडिया की तो इंडिया में ये सिक्कीम, वेस्ट वेंगल और उनाचल प्रदेस में रेड पांडा देखने को मिलते हैं दिखने में ये बहुत ज़्यादा सुन्दर होते हैं और खाने में ये बांस और पैड के पत्ते खाते हैं इनकी घटती हुई पोपुलेशन के पिछे बहुत सारे बज़े हैं जैसे कि इल्लीगल हंटिंग, क्लाइमेट चेंज, डीफोरेस्टेशन, जंगल में आग लगना और भी एसे बहुत से बज़ा सामिल है और मुझे तो सबसे जाता बुरा लगता है कि बहां के आसपास के लोग इसका इंटरनेशनली ट्रेड करते हैं चाइना के साथ क्योंकि चाइना के लोग इसके पूच से अपना है आट त्यार करते हैं बैसे तो अभी के डेट में रेड पांटा की हंटिंग को पूरी तरह से इल्ली गल गोशिद कर दिया गया है लेकिन कुछ जंगली सिकारी जैसे की लियोपोर्ड और इगल इनका सिकार अभी भी करते हैं आगे बढ़ते हैं बेडियो के चोथे स्पेसिस की और जो की है एलिफेंट हमारे इंडिया में एसियन एलिफेंट पाये जाते हैं जो की साइज में अफरिकान एलिफेंट से थोड़े से छोटे होते हैं जेनराली हाथी हमारे इंडिया में करनेटका, आसाम, केरला, तामिलनाडू और ओडिसास्टे स्टेट में देखने को मिलते हैं 1986 में हाथी की गिर्ती हुई पोपुलेशन को देखते हुए IUCN की रेड लिस्ट में इसको एंडेंजर गोसित कर दिया गया था अभी के डेट में इंडिया में इनकी टोटाल अबादी 29,000 है लेकिन पिछले 5 सलों की अगर बात करें तो लगवग 500 हाती मारे जा चुके हैं जो की हमारे लिए एक अच्छा साइन बिल्कुल भी नहीं है इनके लिए सबसे ज़्यादा कत्रा रोड अक्षिडेंट, इलेक्ट्रिक्यूशन और इल्लीगल हंटिंग है इंडिया के कुछ जगा पर ये तक भी देखा गया है कि लोग उसके खाने में बलस्टिंग केमिकाल और पोहेजन देकर उसको मारने की कोशिश करते हैं हमारे इंडिया में जंगल की मत्रा कम होना और भी एक बहुत बड़े क्रिटिकल इस हुए क्योंकि जंगल कम होने की बज़े से इनको खाना सफिसेंड नहीं मिल पता है और आज है रेजल्टी हमारे गाउं में गुषने की कोशिश करते हैं इंडिया की जान और इंडिया की सान कहा जाने बाला रोयल बेंगल टाइगर भी इस लिस्ट में सा मिले बाग हमेशा केले रहने और एकेले सिकर करने के लिए पसंद करते हैं और ये हमारे इको सिस्टम को बालन्स रखने के लिए एक बहुत बड़ा इंपोटांट रोल अदा करते हैं लेकिन कुछ फैक्टर्स जैसे की इल्लीगल हंटिंग, रोड अक्सिडेंट और इलेक्ट्रिक्यूशन के वज़े से इनके आबादी के उपर खत्रा है हमारे इंडिया में अभी दो हजार चब्श में इनकी टोटाल आबादी लगभग 3200 के आसपास है हाला कि पिछले कुछ सालों के अंदर इनका पॉपलेशन दीरे दीरे बड़ा है, लेकिन फिर भी इनकी पॉपलेशन के उपर खत्रा है क्योंकि आपको बता है कि आने वाले कुछ सालों के अंदर आमारे इंडिया में जैंगल का साइज छोटा होने बाला है और टाइगर के बच्चे जब बड़े होते हैं तो बोनियू एरिया के तलास में बहुत ज़दा ट्राभल करते रहते हैं और इसी के दोरान रोड अक्सिडेंट और इलेक्ट्रिक्यूशन के बज़े से इनकी ज़्यादा तर मोत हो जाती है इसके परती हमारे फ्च डिपाटमेंट को जागरुक बनना पड़ेगा अड़ दी एंड में आपको एही बताना चाहुँगा कि हम इनसान होने के नाते हमारा भी कुछ ड्यूटी बनता है इनके परती क्योंकि सिर्फ फोरेस्ट डिपार्टमेंट के अक्षन लेने से कुछ भी नहीं होने बाला है हमारा साथ वीडियो के एंड तक देने के लिए आपका बहुत बहुत सुक्रिया